हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं आप सभी का Winning Edge के यूट्यूब चैनल पर welcome करता हूं। जैसे कि आप सभी को पता है, Winning Edge आप सभी के लिए Sainik School RIMC और आरएमएस के लिए एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाता है। इसके अलावा सारे बच्चे जो भी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको भी Winning Edge का चैनल विजिट करना चाहिए। सबसे पहले प्यारे बच्चों, मैं आप सभी से सॉरी कहना चाहूँगा कि मेरा वीडियो इतने दिनों के बाद आ रहा है, बट थोड़ा सा मैं बिजी हो गया था। बट आप सभी को मैं बिना टाइम वेस्ट करे आप सभी के सामने एक नया चैप्टर लेके आया हूं और चैप्टर का नाम है नेशनल पार्क्स। प्यारे बच्चों, NATIONAL PARK एक ऐसा एरिया है जो कि एम करता है आपके नेचुरल एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने में। नेचुरल एनवायरनमेंट क्या होता है? जितना भी आप अपने चारों तरफ अपना सराउंडिंग देखते हो, ह्यूमंस को छोड़ के, वो सारा का सारा जो नेचुरल है, जो लिविंग थिंग है, वो सारा का सारा आपका नेचुरल एनवायरनमेंट कहलाता है। आप सभी को पता है कि ह्यूमन की वेरियस वेरियस कमियों के वजह से या वेरियस वेरियस प्रॉब्लम्स के वजह से, जैसे कि वेरियस प्रॉब्लम्स को का सॉल्यूशन ढूंढने के लिए अक्सर नेचर को इफेक्ट होता है, तो इसी नेचर को प्रोटेक्ट करने के लिए नेशनल पार्क्स का गठन हुआ था। अब प्यारे बच्चों, आगे जो मैं आपको बताने वाला हूं वो है कॉर्बेट NATIONAL PARK के बारे में। कॉर्बेट NATIONAL PARK India का सबसे पहला NATIONAL PARK है जिसको पहले नाम दिया गया था हेली NATIONAL PARK, लेकिन हाउएवर इसका नाम बाद में चेंज करके कॉर्बेट NATIONAL PARK रखा गया। तो इंडिया का पहला NATIONAL PARK अगर आपसे पूछता है तो आप बोलेंगे कॉर्बेट NATIONAL PARK। 1936 में ये पार्क जो है वो बनाया गया था और ये जो पार्क है वो आपका उत्तराखंड में बनाया गया था और उस समय उत्तराखंड जो है वो यूनाइटेड प्रोविंस जो कि उत्तर प्रदेश का एक पोर्शन था। प्यारे बच्चों, बाद में इसका नाम कॉर्बेट NATIONAL PARK रखा गया। कॉर्बेट एक ऐसा इंसान था जिसने उस समय एक टाइगर को मारा था, जो टाइगर आप एक टाइगर को हंट करा था, इसलिए कॉर्बेट एक हंटर था। वो टाइगर एक्चुअली मैन ईटर बन चुका था। मैन ईटर मतलब जो इंसानों को खाता है, तो उसको हंट करा गया था और उसी के नाम पे ये कॉर्बेट NATIONAL PARK जो है वो नाम रखा गया। हाउएवर रिसेंटली गवर्नमेंट ने इसका नाम चेंज करा है और बोला गया है कि वो इसका नाम रखने वाले हैं Ramganga NATIONAL PARK, Ramnagar national, Ramganga NATIONAL PARK। तो आपसे ये पूछ सकता है कि कॉर्बेट NATIONAL PARK India का पहला NATIONAL PARK था, उसका पुराना नाम क्या था, या ये ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस वो आपसे पूछा जा, पूछ सकता है। इसके अलावा जो अदर NATIONAL PARK है वो गिर NATIONAL PARK है। गिर NATIONAL PARK again situated है गुजरात में। G for Gir, G for Gujarat, बहुत इजीली आपको याद हो जाएगा। ये आपके एशियन लायंस, आप यहाँ पे आप लेफ्ट साइड अपने देख सकते हैं एशियन लायंस को, और ये जो एशियन लायंस है इन्हीं के ऊपर जो है, इन्हीं को प्रोटेक्ट करने के लिए बना, स्टैब्लिश हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे आपके लेपर्ड्स, एंटीलोप्स, एंटीलोप्स जिन, जिनको हम हिरण कहते हैं, उन सभी को प्रोटेक्ट करने में इस NATIONAL PARK का बहुत बड़ा हाथ है।
अब जो अगला NATIONAL PARK है वो है Kaziranga NATIONAL PARK। Kaziranga NATIONAL PARK जो है वो आपका असम में प्रेजेंट है और आप यहाँ पे देख सकते हैं असम स्टेट आप देख सकते हैं और ये असम में प्रेजेंट है। असम स्टेट यहाँ पे है आपके और यहाँ पे ही असम स्टेट में ही आपका काजीरंगा NATIONAL PARK है। यहाँ पे आपका ये असम स्टेट है। नॉर्थ ईस्ट में बहुत ही छोटा एक स्टेट है असम और उसी के अंदर काजीरंगा NATIONAL PARK है। अच्छा, काजीरंगा NATIONAL PARK क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि वन हॉर्न राइनोज, ये राइनोज देख, देख पा रहे हैं आप अपने सामने, इन्हीं को प्रोटेक्ट करने में इसका बहुत बड़ा हाथ है, वन हॉर्न राइनोज। हालाँकि इसके अलावा elephants, grass, rugged reeds, marshes, shallow pools, ये सारा आपका जो है Corbett national, sorry Kaziranga NATIONAL PARK में प्रेजेंट है। आप सभी को ये जान के बहुत ही हैरानी होगी या ये जानकर खुशी होगी कि एक बार ब्रिटिश क्वीन जो है इंडिया आई थी और उन्होंने काजीरंगा NATIONAL PARK को विजिट करा था। अब अगला जो इंपॉर्टेंट आता है वो आता है मानस NATIONAL PARK। अगेन जो मानस NATIONAL PARK है प्यारे बच्चों, वो भी आपका असम में प्रेजेंट है और यहाँ पे राइनो, एलिफेंट्स, टाइगर और पिग्मी हॉग, पिग्मी हॉग यहाँ पे आप यहाँ पे फोटो देख सकते हैं पिग्मी हॉग का, ये आपका मानस NATIONAL PARK में प्रेजेंट है। इसके अलावा हिस्पिड हेयर, हिस्पिड हेयर मतलब होता है आपका रैबिट, ठीक है, तो उसी का एक प्रजाति है हिस्पिड, वहां पे आपको मानस NATIONAL PARK में इजीली देखने को मिलता है। अब जो अगला आता है वो आता है Pench NATIONAL PARK। Pench NATIONAL PARK आपका प्रेजेंट है, आपको बहुत ध्यान से सुनना है, मध्य प्रदेश में, और ये टाइगर रिजर्व है। टाइगर को प्रोटेक्ट करने के लिए आपका, अ, पेंच NATIONAL PARK जो है वो, अ, वो आपका स्टेब्लिश हुआ था। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप इंडिया का मैप देख सकते हैं और यहाँ पे मध्य प्रदेश है बिल्कुल बीचों बीच, इसीलिए इसका नाम है भी मध्य प्रदेश, ठीक है। तो यहाँ पे आपका मेनली टाइगर को प्रोटेक्ट करा जाता है। यहाँ पे एक रिवर बहती है पेंच रिवर, और उसी के सदर्न पार्ट में आपका पेंच NATIONAL PARK है। अगला आता है पन्ना NATIONAL PARK, जो कि अगेन आपका मध्य प्रदेश में है। पन्ना NATIONAL PARK ये आपके स्लॉथ बियर, पेंगोलिन, पेंगोलिन आपका एक जानवर होता है, ठीक है। इंडियन वुल्फ, यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडियन वुल्फ हो गया, और फोर हॉर्न एंटीलोप्स, ठीक है, ये ऐसे हिरन है जिनके चार सींग, जिसको हम चार सींग वाला हिरन कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा लेपर्ड, रस्टी स्पॉटेड कैट, घड़ियाल, ये देखो आप यहाँ पे फोटो देख सकते हो घड़ियाल की, ठीक है, चाउसिंगा और इंडियन फॉक्स जैसे बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट एनिमल्स के लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है। अच्छा, आपको ये नहीं पूछेंगे कौन सा एनिमल है, क्या है या कैसा एनिमल है, कौन सा, बस आपको ये याद रखना है कहाँ पे है। तो अभी तक का जितने भी हमने पढ़े हैं उनका एक बार क्विक रिविजन अगर मैं करूं तो सबसे पहले हमने पढ़ा था आपका।
आप सभी को पता है कॉर्बेट NATIONAL PARK जो कि उत्तराखंड में है। उसके अलावा फिर हमने पढ़ा था गिर NATIONAL PARK जो कि गुजरात में है। उसके बाद हमने जो पढ़ा था वो पढ़ा था काजीरंगा NATIONAL PARK जो कि आपका असम में है। उसके बाद मानस NATIONAL PARK पढ़ा था, वो भी आपका अगेन असम में है। उसके बाद हमने पेंच NATIONAL PARK पढ़ा और उसके बाद जो अगला पढ़ा वो पढ़ा पन्ना NATIONAL PARK। I hope यहाँ तक का आपको क्लियर है। अब प्यारे बच्चों अगला आता है Kanha NATIONAL PARK। Kanha NATIONAL PARK again आपका मध्य प्रदेश में प्रेजेंट है, मध्य प्रदेश के हार्टलैंड में प्रेजेंट है, बिल्कुल बीचों बीच। और यहाँ पे आपका जो है कान्हा NATIONAL PARK है। यहाँ पे भी अगेन आपका टाइगर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए ये आपका पार्क जो है वो स्टेब्लिश किया गया है। इसके अलावा जो सिमलीपाल NATIONAL PARK है, बहुत अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वो मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट ओडिशा में प्रेजेंट है। अगेन आपको ये जो आपको ये जो येलो ऑरेंज कलर की जो आपको लाइन दिख रही है यही आपका इंपॉर्टेंट है, बाकी आपको कुछ ज्यादा नहीं पढ़ना है। अब अगला है रणथंभौर NATIONAL PARK, वो आपका राजस्थान में है और रणथंभौर जो है वो one of the biggest and सबसे जाना माना NATIONAL PARK है। ये NATIONAL PARK आपके सवाई डिस्ट्रिक्ट माधोपुर में आपका प्रेजेंट है और ये जो है आपका बहुत ही जाना माना NATIONAL PARK है राजस्थान का, तो रणथंभौर NATIONAL PARK। अब जो आता है भीतरकनिका NATIONAL PARK। Bhitarkanika NATIONAL PARK अपने वेनमस कोबरास के लिए जाना जाता है, उड़ीसा में प्रेजेंट है, ठीक है। अगेन मैं आपको ये चीज दोबारा से दोहरा रहा हूं, आपको सिर्फ ये पढ़ना है कौन सा NATIONAL PARK कहाँ पे है, बाकी डिटेल्स में नहीं जाना, बट मैं आपको इंटरेस्टिंग चैप्टर बनाने के लिए आपको अच्छी अच्छी स्लाइड्स और अच्छा अच्छा आपको कंटेंट दे रहा हूँ, ठीक है। वेनस कोबरास के लिए जाना जाना जाता है। इसके अलावा यहाँ पे पाइथन्स होते हैं और मॉनिटर लिजार्ड और जंगली वाइट कैट, यहाँ पे आप देख सकते हो जंगल कैट और वाइल्ड पिग्स के लिए ये जाना जाता है। भीतरकनिका NATIONAL PARK आपका उड़ीसा में है। उसके बाद जल्दापाड़ा NATIONAL PARK जो कि आपका वेस्ट बंगाल में है, वो अपने राइनोस की पॉपुलेशन के लिए जाना जाता है। अगेन जो आपके नॉर्थ ईस्ट के जो जितने भी हैं वो राइनोस के लिए तो जाने ही जाते हैं, और राइनोस का को जो है हंट किया जाता था उनके वन हॉर्न के वजह से, क्योंकि ये मेडिसिनली बहुत ज्यादा बेनिफिट होता है किसी भी मेडिसिन के लिए, तो इसकी जो मार्केट में वैल्यू है वो बहुत ज्यादा है, तो इसको इसलिए इसकी पोचिंग की जाती थी। अब जल्दापाड़ा NATIONAL PARK के बाद जो अगला NATIONAL PARK आता है वो आता है Salim Ali NATIONAL PARK। Salim Ali NATIONAL PARK प्यारे बच्चों जम्मू एंड कश्मीर में है और ये Srinagar district of Jammu and Kashmir में है। बहुत ही रिनॉन्ड ऑर्निथोलॉजिस्ट थे। ऑर्निथोलॉजिस्ट क्या होता है, बर्ड के बारे में जो स्टडी करते हैं, बर्ड्स को प्रोटेक्ट करते हैं मिस्टर सलीम मोजुद्दीन अब्दुल अली, और इन्हीं के ऊपर जो है सलीम अली NATIONAL PARK या फिर आप कह सकते हो city forest NATIONAL PARK Jammu and Kashmir में इन्हीं के नाम पे आपका आया था। अब जो आपका आज के लिए जो सबसे लास्ट है वो है Hemis NATIONAL PARK। Again Hemis NATIONAL PARK जो है वो आपका, अ, लार्जेस्ट NATIONAL PARK है इंडिया का, one of the largest NATIONAL PARK अगर आपसे पूछेगा तो हेमिस NATIONAL PARK है। यहाँ पे आपके स्नो लेपर्ड्स को प्रोटेक्ट करा जाता है। अच्छा, इसके अलावा आपको याद रखना है वो है ग्रेट हिमालय NATIONAL PARK, वो आपका हिमाचल प्रदेश में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट NATIONAL PARKS थे। आपको सारे NATIONAL PARKS नहीं करने हैं, बट इतने NATIONAL PARKS जितने मैंने आपको बताए वो सारे के सारे आपको याद होने चाहिए। तो आई होप आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो Winning Edge के यूट्यूब चैनल को प्लीज आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और प्लीज अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो को शेयर करिए। तो take care, have a nice day and God bless you all.